अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, N M D CAT beginners house में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। अगर आपको इस वीडियो का कोई भी चीज़ समझ आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स फेलोज और उन स्टूडेंट्स के साथ इसको शेयर करें जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है motility in bacteria. Motility in bacteria हमने प्रोकैरियोट्स के चैप्टर से लिया है, जिसमें लिखा कि motility और मूवमेंट जो होता है वो बैक्टीरियल लाइफ में एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रखता है। इसमें लिखा हुआ है कि इसमें bacteria जो होते हैं वो जहाँ पे उनको ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स नज़र आते हैं वो उसी तरफ मूव करते हैं, या उनको जहाँ पे टॉक्सिक सब्सटेंसेस नज़र आते हैं वो वहाँ से दूर मूव करते हैं। इस पर्पजल मूवमेंट को हम क्या कहते हैं, कीमोटैक्सिस कहते हैं। यानी जहाँ पर उनको ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स नज़र आए वहीं पर मूव किया, और जहाँ पर उनको कीमोटैक्सिस, जहाँ पर उनको केमिकल्स नज़र आए तो वहाँ से दूर मूव करते हैं, इसको हम कीमोटैक्सिस कहते हैं। कहा जा रहा है कि समटाइम्स bacteria जो होते हैं वो हमारे पास एक ऑप्टिमल लाइट की तरफ भी मूव करते हैं, एक नॉर्मल लाइट की भी तरफ मूव करते हैं, और अगर उन्हें ज़्यादा लाइट मिले तो वहाँ से दूर मूव करते हैं, इसको हम फोटोटैक्सिस कहते हैं। Motility in bacteria को हम थ्री स्टेजेस में डिस्क्राइब करेंगे। Flagellar movement में हमारे पास बताया जा रहा है कि the most wide spread mechanism is flagellar movement, यानी flagellar, spirochaetal और gliding motivation में सबसे ज़्यादा जो वाइड स्प्रेड मैकेनिज्म है flagellar movement है। वो हमें बताता है कि which allows travel, which allows to travel in a liquid medium and is mediated by the spread thread like structures known as a flagella. उसने कहा कि ये flagellar movement जो है वो लिक्विड में मूव करता है, और लिक्विड में मूव करने में इसकी हेल्प कौन करता है, मेडिएटेड का मतलब होता है इसकी हेल्प कौन करेगा, इसकी हेल्प यहाँ पे फ्लैजेला करेगा जो खुद एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स है। उसने कहा कि हमारे पास हमने पीछे जो है वो थ्री टाइप्स ऑफ bacteria पढ़े, थ्री शेप्स के bacteria पढ़े। एक हमने कुकी पढ़े जिनकी स्फेरिकल शेप थी, एक हमने रॉड शेप्ड पढ़े जो बैकिली थे, और एक स्पिरली पढ़े जिनकी स्पिरल शेप थी। उसमें हमारे पास जो कुकी शेप्ड जो स्फेरिकल वाले हमारे पास bacteria थे वो कोई मूवमेंट शो नहीं करते हैं, जबकि रॉड शेप्ड और स्पिरली शेप्ड bacteria जो है हमारे पास वो हमारे पास जो है वो मूवमेंट को शो करते हैं with the help of flagella. उसने कहा कि फ्लैजेला का मौजूद होना और फ्लैजेला की नंबर और डिस्ट्रीब्यूशन हमारे पास बहुत अहमियत की हामिल है उनकी आइडेंटिफिकेशन और उनकी क्लासिफिकेशन में। उसने कहा कि one one or more flagella arise from one or both ends of the rod or spiral shaped cell, it is known as a polar. इस टर्म को हम पोलर कहते हैं। पोलर क्या कहते हैं कि यानी एक फ्लैजेला या दो फ्लैजेला एक एंड से या दोनों एंड से अगर उसको निकले तो हम इस टर्म को पोलर कहते हैं। मिसाल दी जा रही है, आपने डायग्राम को देख के समझते जाना है। यहाँ पे हम डायग्राम को मैं जूम करके दिखाती हूँ। लिखा है कि when one फ्ले, ये आपने जो एक स्ट्रक्चर निकला नजर आ रहा धागा टाइप स्ट्रक्चर, आप इसे फ्लैजेला समझेंगे, और ये आपके पास जो मौजूद है इसे आप क्या समझेंगे, बैक्टीरियम समझेंगे। उसने कहा कि when one flagella arise from one end of the bacterium it is known as a monopolar monotrichous. When one uh, flagella arise from both ends of the flagellum it is known as a mono uh, sorry bipolar monotrichous या amphitrichous। यानी अगर bacteria के एक एंड में से एक फ्लैजेला निकले तो उसे मोनोपोलर मोनोट्राइकस कहेंगे। अगर bacteria के अगर bacteria के दोनों एंड्स में से एक एक फ्लैजेला निकले तो उसे हम क्या कहते हैं, बायपोलर मोनोट्राइकस कहते हैं या एम्फीट्राइकस कहते हैं। उसने कहा कि अगर bacteria के एक एंड में से दो फ्लैजेला निकले तो हम उसे क्या कहेंगे, बायपोलर सॉरी मोनोपोलर बाइट्रोकस ट्राइकस कहेंगे। अगर bacteria के अगर bacteria की इसमें से अगर bacteria के दोनों एंड्स में से दो दो हमारे पास फ्लैजिला निकलते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, बायपोलर, बायोट्राइकस या एम्फी बायोट्राइकस। उसने कहा कि अगर bacteria के एक एंड में से दो से ज़्यादा हमारे पास जो होते हैं वो फ्लैजिला निकलते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं, लोफोट्राइकस। अगर bacteria के यहाँ पे फिर आप जी पे देख लें, ई के बाद आपने डायरेक्ट जी पे आना और आपने कहना कि अगर bacteria के दोनों एंड्स में से दो से ज़्यादा हमारे पास फ्लैजिला निकलेंगे तो हम उसे एम्फीलोफोट्राइकस कहेंगे। अगर bacteria जो है, जो bacteria की सरफेस पे ऊपर नीचे हर तरफ से फ्लैजिला निकल रही है, यानी किसी एक एंड से ना निकले, किसी रेगुलर अरेंजमेंट पे ना निकले, बल्कि अपनी मर्जी से जहाँ से दिल चाह रहा है वहीं पे हमारे पास जो फ्लैजिला निकल रहे हैं तो हम इसे पेरीट्राइकस कहेंगे। उम्मीद है आपको ये डायग्राम देख के अच्छे से समझ आ गया है। दूसरी मोमेंट हम पढ़ेंगे spirochaetal movement. Spirochaetal movement में कहा गया कि somewhat modified version of the bacterial flagellum is responsible for the spirochaetal movement of the bacteria. उसने कहा कि अगर हम flagellar movement में थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करते हैं तो हमारे पास सबसे मॉडिफाइड वर्जन जो मिलता है हमारे पास bacterial flagella का, उसे हम spirochaetal movement कहते हैं। इनके बारे में लिखा हुआ कि these organisms, अगर मॉडिफाइड वर्जन थोड़ा सा bacteria से मिलता जुलता है तो उसमें लिखा हुआ कि these organisms possess the flagella like axial filaments. जैसे filaments जो होते हैं वो फ्लैजिला के पास मौजूद होते हैं, वैसे ही filaments हमारे पास spirochaetal movement में भी मौजूद हैं। और ये कहाँ पे मौजूद है? Buried in the space between the inner and outer membrane of the cell wall. Inner और सेल वॉल के इनर और आउटर मेम्ब्रेन के दरमियान में ये बरीड हुए हैं along the length of cell. Spirochaetal movement के जरिए से फ्लेक्सिंग हो सकती है, स्विमिंग तैर सकते हैं, क्रीपिंग यानी रेंग सकते हैं, और स्पिनिंग यानी अपने अपने चक्कर के गिर्द घूम सकते हैं। ये तमाम मूवमेंट्स जो हो सकती हैं एक्सियल filament के जरिए से हो सकती हैं। Gliding motility हमारे पास आ जाती है, जिसमें बताया जा रहा है कि spirochaetal movement की तरह gliding motility भी जो है वो सम स्पीशीज ऑफ bacteria ही हमारे पास शो करती है, जैसे कि सियानो bacteria और माइक्सो bacteria. इसमें लिखा हुआ है कि ओसिलेटोरिया और माइक्सोकोकस ये वो हमारे पास bacteria मौजूद है जो हमारे पास gliding motility करवाते हैं। उसने कहा कि these organisms can move slowly over the solid surfaces. Solid surfaces पे ये ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो स्लोली मूव करते हैं। They don't have the filamentous structure. Gliding motility को जो है वो हमारे पास spirochaetal movement और flagellar movement दोनों के साथ कंपेयर करके कहा जा रहा है। इनके पास ना तो flagellar movement की तरह filamentous structure है इंटरनली और ना ही spirochaetal movement की तरह एक्सटर्नली इनके पास कोई फ्लैजिला मौजूद है, बल्कि ये एक सिक्री बल्कि ये एक स्लाइमी सब्सटेंस सिक्रीट करते हैं, एक स्लिपरी सा सब्सटेंस सिक्रीट करते हैं गार्डन स्नेल्स की तरह। एग्जैक्ट मैकेनिज्म कहा जा रहा है कि अभी भी हमारे पास gliding motility का एग्जैक्ट मैकेनिज्म नहीं पता, लेकिन कुछ साइंटिस्ट का मानना है कि ये अपनी क, ये motility कैसे परफॉर्म करते हैं, वेव्स को जनरेट करके, सरफेस टेंशन को प्रोड्यूस करके या पुशिंग करके by secreting slime as mechanism of gliding. यानी तीन तरह से ये कर सकते हैं, या तो वेव्स को जनरेट करके, या तो सरफेस टेंशन को प्रोड्यूस करके, या पुशिंग करके ये gliding motility परफॉर्म करते हैं। लेकिन ओवरऑल हमें अभी तक gliding motility का एग्जैक्ट या ट्रू हमारे पास जो है वो मैकेनिज्म नहीं जनरेट हुआ या नहीं अभी तक डिस्कवर हुआ है।
Bacterial flagellum के स्ट्रक्चर को हम डिस्कस करेंगे, जिसमें लिखा कि bacterial flagellum non कंट्रक्टाइल है क्योंकि इसके पास माइक्रोट्यूब्यूल्स नहीं होते हैं। ये 20 नैनोमीटर डायामीटर और 20 माइक्रोमीटर की इसकी लेंथ है। स्ट्रक्चर bacterial flagellum के हमारे पास तीन हिस्से होते हैं, जिसमें basal body, हुक और filament शामिल है। Basal body के बारे में लिखा हुआ है कि ये ओरिजिनेट्स फ्रॉम द साइटोप्लाज्म, ये साइटोप्लाज्म से निकलता है। और हमारे पास इसके बारे में लिखा है कि, um, originates from the cytoplasm just beneath the cell membrane, यानी सेल मेम्ब्रेन के बिल्कुल नीचे से साइटोप्लाज्म से ये निकलता है। इसके पास दो पेयर्स ऑफ द रिंग्स होती हैं या डिस्क्स होते हैं। याद रखिएगा ग्राम नेगेटिव bacteria में हमारे पास दो पेयर्स होती हैं या डिस्क्स होते हैं, दो पेयर्स ऑफ डिस्क या रिंग्स होते हैं, लेकिन ग्राम, अ, पॉजिटिव bacteria में हमारे पास सिर्फ एक रिंग होती है। इसके बारे में लिखा हुआ कि ये रिंग जो होती है वो सेंट्रल रोड पे अटैच्ड होती है। Basal body के बारे में लिखा है कि ये क्या काम करती है, ये flagellum को इन्वेलप में अटैच करने का काम करती है। हुक के बारे में लिखा है कि ये एक कर्व्ड स्ट्रक्चर है और ये क्या करता है, ये कनेक्ट करता है basal body को टुवर्ड्स द filament, filament के साथ कनेक्ट करता है। Filament के बारे में लिखा है कि ये एक होलो स्ट्रक्चर है जो हुक से निकला है और filament क्या करता है, filament ग्लोबुलर प्रोटीन से मिलकर बना है जिसे हम फ्लैजिलन कहते हैं। फ्लैजिलन जो होती है उसके पास डिफरेंट चेन्स होती हैं और ये हमारे पास इस होलो स्ट्रक्चर के अराउंड जो होता है वो एक होलो स्ट्रक्चर के अराउंड हेलिक्स शेप स्ट्रक्चर बना देता है। Flagellar movement का हमारे पास जो, अ, मूवमेंट शो की गई है, फ्लैजेला की मूवमेंट कैसे होती है, उसने कहा कि इसकी basal body जो होती है वो 360 डिग्री की रोटेशन प्रोड्यूस करती है। ये 360 डिग्री रोटेशन जो होती है वो फ्लैजेला को, अ, अ, इस काबिल बनाती है वो रोटेट कर सके और इसके मुकाबले में हमारे पास सेल भी रोटेट या स्पिन कर सकता है या स्पिन करता हुआ आगे की तरफ मूव कर सकता है। Genomic organization of bacteria वैसे हम इसको स्टडी कर चुके हैं पहले, हम चैप्टर नंबर 1 में अपनी पिछली वीडियो में मैंने इसको डिस्कस किया, फिर भी थोड़ा सा मैं आपको दिखा देती हूँ कि बताया गया कि bacteria single stranded RNA molecule है। Bacteria को, अम, इसके पास इवन का कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, लेकिन फिर भी इसको हम न्यूक्लियर डीएनए कह सकते हैं क्योंकि ये ग्रोथ और मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है। इसके पास एक सिंगल, अ, हमारे पास क्रोमोसोम होता है, इसे बैक्टीरियल क्रोमोसोम भी कह सकते हैं, हैप्लॉइड क्रोमोसोम। डुप्लीकेट स्टेट इनकी लाइफ में आती है जब वो, अ, रेप्लिकेशन परफॉर्म करते हैं। और इसी तरह हम ये अपनी पिछली वीडियो में ये सब चीज़ें मैं दोबारा से डिस्कस कर चुकी हूँ, तो आप उस पिछली वीडियो में देख सकते हैं जहाँ पे मैंने model of prokaryotic cell discuss किया, उसमें ये पूरा पैराग्राफ वहीं पे एज इट इज़ मेंशन है। यहाँ पे एज इट इज़ उन्होंने दोबारा से उसको चैप्टर नंबर 6 में दे दिया है। इसके साथ ही मैं अपनी वीडियो से इजाज़त लेना चाहूँगी। उम्मीद आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आ गया है। फिर भी अगर आपको कोई चीज़ समझ रहा है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और अपनी राय का इजहार भी कर सकते हैं। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।